नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से कंपटीशन कम्युनिटी के Yuva Rojgar चैनल पे। और आज हम लोग फिर से एक नए वीडियो को लेकर के आ गए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर वीडियो में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का चर्चा भी कर रहे हैं और एक पूरा सीरीज हम लोग का चल रहा है रीजनिंग का, मैथ का और जीएस का। तो उस पूरे सीरीज के अगले वीडियो के रूप में हम आपको एक वीडियो दे के दे रहे हैं। ये ये मिसलेनियस वीडियो है जो प्राचीन भारत के मिसलेनियस जितने भी क्वेश्चंस हैं जो कि रैंडम तरीके से टॉपिक से उठाए गए हैं, उन सारे क्वेश्चन को हम यहाँ पे आपसे क्लियर करेंगे, उसको हम आप देखेंगे। लगभग पचास एक के आसपास ये पूरा का पूरा क्वेश्चन है, उसको अपन देख लेते हैं एक बार। और इस तरीके से क्या है कि हम पूरे प्राचीन भारत के इतिहास का पूरा जो पूछा गया क्वेश्चन है उसको हम आज कंप्लीट कर लेंगे। तो एक बार आप प्राचीन भारत के इतिहास का अगर किसी ने नहीं देखा है तो पूरा वीडियो देख लेंगे। 170 क्वेश्चन लगभग है, 171, तो उसको हम देख लेंगे। क्योंकि आप देख रहे हैं कि आज हम 120 से शुरू करेंगे तो लगभग 50 क्वेश्चन के आसपास आज हम करने वाले हैं। इससे पहले 120 क्वेश्चन हम डिस्कस कर लिए हैं, तो 150 क्वेश्चन का रिवीजन आपका हमारे साथ हो गया है। अगर कोई भी बच्चा इसको रिवीजन और तेजी से करना चाहता है तो फास्ट फॉरवर्ड करके उसको तेजी से रिवाइज कर दो। चलो हम आगे बढ़ते हैं, अब बात नहीं करेंगे। Who among the following considered as the founder of Islam, यानी कि क्वेश्चन का निम्नलिखित में से किसे इस्लाम का संस्थापक माना जाता है? तो आप जानते हैं कि इस्लाम का संस्थापक किसे माना जाता है, यहाँ पे है दिया हुआ प्रॉफिट मोहम्मद, मोहम्मद सॉरी प्रॉफिट मोहम्मद, पैगंबर मुहम्मद साहब को इतिहास इस्लाम के फाउंडर माने जाते हैं। इस पे आप लोग जानते ही हैं, ये इस पे ज्यादा बात करने की जरूरत अपने को नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ईसाई धर्म के पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है जिसमें दो भाग है। अब पॉइंट यहाँ पर यह है कि ईसाई धर्म के पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है। बड़ा सिंपल, ये क्वेश्चन यही समाप्त हो जाता है। अब जिसमें दो भाग है, पुराना नियम और ये और वो, कुछ नहीं। पवित्र ग्रंथ ईसाई धर्म का क्या बेटा, बाइबल है, यानी कि यहाँ पे बाइबल हो गया। तो बाइबल पवित्र ग्रंथ है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ईसाइयों का। आप जानते हैं इससे पहले, इसके बारे में हम ज्यादा बात क्या ही बताएं, ये सब क्वेश्चन आसान है। Easter basket is related to which of the following religion. जो ईस्टर बास्केट है, यानी कि ईस्टर जिसको हम बोलते हैं, ईस्टर पर्व जिसको बोलते हैं, ईस्टर एक पर्व है, ध्यान रखिएगा। ये किससे है, नाम से समझ में आ रहा है, ये क्रिश्चियनिटी यानी कि ईसाई धर्म से जुड़ा हुआ पर्व है ईस्टर। ईस्टर पर्व ईसाई धर्म से जुड़ा हुआ है ईस्टर पर्व, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं, ये आसान क्वेश्चन है। और मुसलमानों की पवित्र पुस्तक का नाम क्या है? अब यहाँ पे पॉइंट आ गया कि इस्लाम के पवित्र पुस्तक का नाम पूछ रहा है। अब यहाँ पे पॉइंट आगे कुछ क्वेश्चन बंद ही हो गया, बस ये पॉइंट है और पवित्र पुस्तक हो गया तो कुरान हो गया, ध्यान, काम खत्म। यहाँ पे कान आपका क्या काम क्या हो गया बेटा, खत्म हो गया। मतलब साधारण क्वेश्चन को साधारण तरीके से टेकल करें, एकदम आसान तरीके से आगे बढ़ते हुए हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, जिन पुस्तकों में ईसा मसीह के जीवन के अभिलेख है उन्हें क्या कहा जाता है? यानी कि जिन पुस्तकों में, अब इसको गॉस्पेल्स कहा जाता है, गॉस्पेल, सुसमाचार नहीं, यहाँ पे गॉस्पेल ही लिख लीजिए, गॉस्पेल, ठीक है ना, इसी के नाम से ये जाना जाता है, गॉस्पेल कहा जाता है, गॉस्पेल, ठीक है, जहां पे ईसा मसीह के जीवन का अभिलेख है, गॉस्पेल कहा जाता है इसे, ध्यान रखिएगा। चलो आगे बात करते हैं। Which of the following Hinduism major philosophical school, कौन हिंदू धर्म का प्रमुख दार्शनिक स्कूल है? अभी इसमें हिंदू धर्म का दार्शनिक स्कूल कौन सा है? तो देखो संन्यास, मोक्ष, अर्थ, वैशेषिक, ये सब कुछ नहीं है। आप जानते हैं इसका आंसर वैशेषिक है, क्योंकि संन्यास, मोक्ष और अर्थ तो दर्शन नहीं है, ये दर्शन इसके द्वारा पाने का एक रास्ता है। तो हम छह दर्शन की बात करते हैं अपने यहाँ, षड दर्शन। आप जानते हैं कि हम कितने दर्शन की बात करते हैं बेटा? षड दर्शन की बात करते हैं, छह दर्शन की बात करते हैं। वो षड दर्शन कौन कौन सा है, अगर उसके बारे में हम आपसे चर्चा कर ले तो वो षड दर्शन आपका पहला दर्शन दिखलाता है, ध्यान से देखिएगा, सांख्य है। पहला कौन सा दर्शन है बेटा? सांख्य है, ठीक है। दूसरा दर्शन क्या है हमारे पास? सांख्य है, योग है, आप जानते हैं। उसके बाद हम और से क्या बात करते हैं, तीसरा है वैशेषिक है, न्याय है, न्याय है, वैशेषिक है, वैशेषिक है, ठीक है ना। उत्तर मीमांसा है, उत्तर मीमांसा है, ध्यान रखिएगा, उत्तर मीमांसा है, और पूर्व मीमांसा है, पूर्व मीमांसा है, ध्यान रखिएगा, पूर्व मीमांसा। तो ये छह दर्शन है। इन छह दर्शन के अलावा भी एक दर्शन है जिसे षड दर्शन में तो नहीं रखा जाता है, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, लोकायत। लोकायत दर्शन, जिसके जो फाउंडर थे वो चार्वाक थे, चार्वाक आप जानते होंगे, नाम सुना होगा, मैं जरूर इसे पढ़ाया होगा। सांख्य दर्शन के फाउंडर कपिल है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है। सांख्य दर्शन के फाउंडर कौन है बेटा? कपिल है। उसी तरीके से सबका है, कोई ना कोई सबके फाउंडर है। योग दर्शन के फाउंडर कौन है? पतंजलि है। अब यहाँ पे हम ज्यादा आपको नहीं समय लेते हैं, लेकिन बस ये है कि ये थोड़ा सा ध्यान में आप रख लीजिएगा। न्याय का गौतम है, वैशेषिक का कनाद है, लिख ही देता हूं मैं थोड़ा बहुत। न्याय का गौतम है, है ना, वैशेषिक का कनाद है, कनाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे जैमिनी और बादरायण, उत्तर मीमांसा का जैमिनी और पूर्व मीमांसा का बादरायण है। सबका याद है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, ये सब बहुत आसान है, मैंने पढ़ा दिया आपको। निम्नलिखित में से कौन सा विषय अस्थायी संश्लेषण की अवधारणा को समझाने का प्रयास करता है? Which of the following discipline attempt to explain the concept of temporal synthesis? Temporal synthesis यानी कि ये इतिहास, इतिहास है, ये बड़ा अजीब तरीके का क्वेश्चन है, है ना, ग्रुप डी में पूछा हुआ है, बस आप रिवाइज कर लीजिए इसको एक बार। जो क्वेश्चन ऐसा होगा जिसमें हम खूब डिस्कशन करने वाले हैं तो हम खूब डिस्कशन भी आपको उस क्वेश्चन में कर जाएंगे।
The saying और day to day teaching of Prophet Muhammad after his death were compiled by his follower and called. मतलब पैगंबर मोहम्मद की मृत्यु के बाद उनके कथनों और दिन प्रतिदिन के शिक्षाओं को उनके अनुयायियों द्वारा क्या किया गया, संकलित किया गया। उसे क्या कहा गया? हदीस। उसे क्या कहा गया बेटा? हदीस कहा गया। देखिए हदीस कहा गया उसे। शरिया एक नियम है, याद रखिए। सुन्ना उनकी एक फिलोसफी है। शरिया नियम कानूनों का संग्रह है। सुन्ना जो है ना वो फिलोसफी है, यानी दर्शन है उनका। कुरान उनके सबसे पवित्र ग्रंथ है, सबसे पवित्र ग्रंथ है, और हदीस उनके उपदेशों का पूरा का पूरा संकलन है, याद रखिएगा प्रॉफिट मोहम्मद का। चलिए आगे बात करते हैं। Which of the following is the birth place of founder of Christianity, मतलब ईसाई धर्म के संस्थापक का जन्म स्थान कौन सा है? बड़ा सिंपल है, बेथलम है। क्या है बेटा? बेथलेहम, बेथलहम, ठीक है ना, क्या है? बेथलहम। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला question, who believe to be first person of being Christianity in India, Bharat में ईसाई धर्म लाने वाला पहला व्यक्ति कौन माना जाता है? सेंट थॉमस माना जाता है। कौन जाता है? Saint Thomas. रानी एलिजाबेथ के बारे में तो आप जानते हैं कि ये रानी थी, जो अभी उनकी मृत्यु हुई है वो द्वितीय थी। विक्टोरिया के बारे में आप जानते हैं वास्को दा गामा पहली बार भारत आया था और भारत की खोज किया था, ये बात आप सब जानते हैं। तो यहाँ पे हम ज्यादा बात आपसे करेंगे नहीं, हम सिर्फ क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे और क्वेश्चन आंसर के लिए करके चलेंगे। Sangam literature are compose in which classical language, तो संबंध संगम लिटरेचर तमिल लैंग्वेज में है। संगम एक पूरा का पूरा संगम साहित्य चलता था, ठीक है ना, और इस अलग अलग तीन संगम बने हैं। कितने संगम, अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि कितने संगम हुए थे, तो तीन संगम हुए थे, और हर संगम का टाइम पीरियड बहुत होता है। और ये संगम सब कहाँ हुए थे? मदुरई में, मैक्स मदुरई में हुआ था। और ये तमिल, या ध्यान रखिएगा भाषा में, ये संगम में जितने भी साहित्य रचे गए थे, संगम साहित्य, वो तमिल भाषा में रचे गए थे, क्योंकि वो ये संगम हुआ भी यही था, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला, Islam is a major world religion promulgated by the Prophet Muhammad in Arabia in the, जैसे पैगंबर मुहम्मद ने अरब में प्रचारित किया था। अब कब प्रचारित किया था, यानी कि पैगंबर मोहम्मद साहब इस धरती पे कब थे, तो सेवेंथ सेंचुरी में थे, यानी कि सातवीं शताब्दी में वो थे इस धरती पे, ठीक है ना। और उसी समय ये पूरा इस्लाम का प्रचार प्रसार हुआ था और तेजी से आगे बढ़ते हुए पूरे दुनिया में ये छा गया। अभी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा धर्म है ये, ध्यान रखिएगा। आबादी के हिसाब से मैं बात कर रहा हूं, मतलब कि पॉपुलेशन के हिसाब से हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। अगला question, who propounded the theory of Advaita, Advaita की थ्योरी का सिद्धांत किसने दिया था? बड़ा सिंपल है, आदि शंकराचार्य ने अद्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। आदि शंकराचार्य ने अद्वैतवाद का, सबने कुछ ना कुछ दिया है, उसके बारे में हम लोग बात कर लेंगे। वल्लभाचार्य का पुष्टि मार्ग, हम आगे बढ़ेंगे। Which are the following work of Kalidas, अब कालिदास का कौन सा काम है जिसमें भगवान शिव और देवी पार्वती के पुत्र कार्तिकेय के जन्म के संबंध में आधारित है? सिंपल है, कुमार संभवम। कौन है बेटा? कुमार संभवम। इनके हम किताबों के बाद देखें कालिदास जी का, तो मेघदूतम जो है ना, एक हस्बैंड और वाइफ की कहानी है, जिसमें हस्बैंड वाइफ से बिछड़ जाता है और किस तरीके से बादलों के सहारे अपनी बात हस्बैंड अपने वाइफ को, वाइफ अपने हस्बैंड को पहुंचाता है। रघुवंशम, कुमार संभवम, जिसमें आपने देख लिया कि इसमें भगवान शिव के बारे में, ऋतु संहार, तो ये अलग अलग उनके किताब है। उनका किताब और भी है, विज्ञान शाकुंतलम उनका किताब है, विक्रम उर्वशीयम उनका किताब है, ध्यान रखिएगा। तो ये सारे उनके किताबें हैं कालिदास जी का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, संस्कृत व्याकरण का विकास पाणिनि के साथ शुरू हुआ। ये देखिए यहाँ पाणिनि, तो पाणिनि के साथ शुरुआत हुआ। उनके पुस्तक का नाम क्या था? तो पाणिनि का पुस्तक का नाम था अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी, ये पाणिनि पहले ऐसे व्यक्ति है, पहले व्यक्ति जिन्होंने व्याकरण लिखा, पहले व्यक्ति जिन्होंने क्या लिखा बेटा, जिन्होंने व्याकरण लिखा, व्याकरण, संस्कृत व्याकरण। तो पहला व्याकरण, पहला व्याकरण जो है ना वो पाणिनि ने लिखा था संस्कृत में। अष्टाध्यायी उनके किताब का नाम है अष्टाध्यायी। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है माधवाचार्य माधव निदान लिखा, जिसमें रोगों के निदान के बारे में विशेष अध्याय है। कितने अध्याय इसमें? 69 है। रोगों के निदान के बारे में 69 अध्याय है माधवाचार्य का माधव निदान। ये जो माधव निदान है ये रोगों के निदान पर है, रोग, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन कहते हैं कि कालिदास के विक्रमा उर्वशीयम नाटक आधारित है, किस पे आधारित है? अब क्वेश्चन यहाँ पे बता रहा है कि कालिदास का विक्रम उर्वशीयम नाटक किसके आधार पे है। तो ध्यान रखिएगा, एक उर्वशी जो महिला थी और पुरूरवा के बीच का प्रेम कहानी की बात है। ध्यान रखिएगा, ये उर्वशी महिला के प्रेम कहानी का मार्ग है। और ये जो अग्निमित्र और मालविका है, इस किताब का नाम है अग्नि मालविका अग्निमित्रम। इस किताब का नाम है मालविका, मालविका अग्नि, अग्निमित्रम। याद रखिएगा, ये भी कालिदास जी का बड़ा इंपॉर्टेंट किताब है मालविका अग्निमित्रम, जिसमें मालविका और राजा अग्निमित्र की प्रेम कहानी है। इसमें भी प्रेम कहानी है। दुष्यंत और शकुंतला, शकुंतला की जो प्रेम कहानी है और बिछड़ की कहानी है वो अभिज्ञान शाकुंतलम है। क्या है नाम बेटा? अभिज्ञान ज्ञान शाकुंतलम। ध्यान रखिएगा, मैं सबके बारे में थोड़ा सा बात आपसे कर लूं। अभिज्ञान शाकुंतलम, ठीक है ना। तो ये कुछ किताबें हैं जो कालिदास जी का और उसके बाद है। चलिए आगे बात करते हैं। कालिदास ने अपनी कविता मेघदूत, मेघदूत किस भाषा में लिखा? सिंपल है, कालिदास किस भाषा में लिखते हैं? संस्कृत में। और कालिदास किस दौर में हुए? तो जरा कालिदास के बारे में बात कर ले तो कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के समय हुए, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड के समय हुए, गुप्ता डायनेस्टी, गुप्ता वंश, ध्यान रखिएगा गुप्ता वंश। और इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि भारतीय इतिहास का स्वर्णकाल कहा जाता है गुप्ता वंश का। और गुप्ता वंश का जो भाषा था वो संस्कृत था, याद रखिएगा। तो जब भाषा संस्कृत है वहां पे उस समय संस्कृत सबसे ज्यादा बात किया जाता है, तो जितने भी किताब और टेक्स्ट लिखे जाएंगे वो किस भाषा में लिखा जाएंगे बेटा? संस्कृत में ही लिखे जाएंगे। इसको खूब अच्छे से समझ लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, colossal status of Kushan ruler have been found installed in shrine of math, which of the following at that state. यानी कि कुषाण शासकों की विशाल मूर्तियां जो स्थापित की गई है वो किस राज्य में है? बहुत सिंपल है, उत्तर प्रदेश में है। कहाँ बेटा? उत्तर प्रदेश में कुषाण का मूर्ति बहुत सारे मिले हैं। चलिए कुषाण के बारे में आगे, द गुणाढ्य। अब गुणाढ्य का एक किताब है जो पैशाचिक लैंग्वेज में है, गुणाढ्य का। अब पॉइंट यह है कि गुणाढ्य का किताब कौन सा है? तो बृहत कथा, गुणाढ्य का बृहत कथा, गुणाढ्य लेखक है और बृहत कथा किताब का नाम है, याद रखिएगा, जो गुणाढ्य ने लिखा है, ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम आपके आए। Who wrote the great literary work Mrichchhakatikam? अब मृच्छकटिकम किसने लिखा? तो शूद्रक का मृच्छकटिकम, शूद्रक का मृच्छकटिकम। क्वेश्चन आपसे पूछा है मृच्छकटिकम का मतलब क्या होता है? तो मिट्टी का खिलौना, मिट्टी का खिलौना, या यहाँ पे हो सकता है मिट्टी की गाड़ी, ये भी हो सकता है मिट्टी की गाड़ी। तो आप देख लीजिए कि आपसे क्या क्वेश्चन पूछा है, मिट्टी का खिलौना, मिट्टी की गाड़ी, मृच्छकटिकम के बारे में। इसका राइटर कौन है? शूद्रक। आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया है। जो भी क्वेश्चन अभी आप हम बता रहे हैं सबके सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, तो इसलिए मेरे को ये ज्यादा ध्यान में नहीं रखना है कि भाई किस एग्जाम में पूछा गया, मैंने आपको बताते चला गया, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है who was the founder of Vishishtadvaita philosophy? Vishishtadvaita philosophy के फाउंडर कौन है? तो रामानुजाचार्य। कौन है बेटा? रामानुजाचार्य, विशिष्टाद्वैत फिलोसफी। अगला तो which of the following heritage site has Dravidian style of architecture, यानी कि आर्किटेक्चर का द्रविड़ वास्तुकला शैली किसका है, इसमें से किसका है? तो हम्पी। अब ध्यान रखिएगा ये बड़ा सिंपल है, क्योंकि द्रविड़ जो आर्किटेक्चर है वो आपको साउथ इंडिया में दिखाई पड़ता है। कहाँ दिखाई पड़ता है बेटा? South India. और द्रविड़ आर्किटेक्चर का सबसे बड़ा जो उदाहरण है वो है मदुरई का, मदुरई का मीनाक्षी टेम्पल। मदुरई का कौन सा टेम्पल बेटा? मीनाक्षी मंदिर, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे पॉइंट है कि अब हम्पी भी कहाँ है? कर्नाटक में, और वो भी कहाँ है? साउथ में। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा बेटा? बहुत सिंपल है, साउथ इसका यानी कि हम्पी इसका आंसर होगा। हम्पी क्या था? तो हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। क्या था बेटा? विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी थी। और ये अभी वर्तमान में यूनेस्को के द्वारा क्या किया गया है बेटा? यूनेस्को के द्वारा इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में घोषित किया गया है। खजुराहो कहाँ है बेटा? एमपी में है, खजुराहो एमपी में। एलोरा और कोणार्क आप जानते हैं उड़ीसा में एलोरा कोणार्क है, और एलोरा और अजंता की गुफा है महाराष्ट्र में आपको दिखाई पड़ जाएगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट कहते हैं कि आ, किसने ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि जिसका उपयोग पहले शिलालेखों के लिए किया जाता था, किसने इसका डिकोड किया? डिकोड करना मतलब कि किसने इसको अनुवाद किया, अनुवाद किया, डेसिफर्ड, हु डेसिफर्ड? तो जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले अशोक का आपने पढ़ा कि 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के शिलालेख को पढ़ा था, अशोक के शिलालेख को आप यहां जानते हैं। अब ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार मिला है। तो अशोक का शिलालेख कौन से भाषा में था? तो आप जानते हैं कि पूरे भारत में ये इसका जो शिलालेख है वो प्राकृत भाषा में है, और उत्तर वेस्ट में आरामाइक और अरामाइक और खरोष्टी में है। किसमें बेटा? खरोष्टी में। और इसके लिपि क्या है? ब्राह्मी है। लिपि क्या है बेटा? ब्राह्मी है। ये आप ध्यान में आप रखेंगे। तो सबसे पहले किसने अनुवाद किया? जेम्स प्रिंसेप ने अठारह में। आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि प्राचीन काल में किसी व्यक्ति को किसी वस्तु के साथ तौला जाता था और वस्तु के वजन के बराबर मूल्य दान में दिया जाता था, इस प्रथा को क्या कहते हैं? मतलब कि वस्तु के बराबर। बहुत सिंपल है, इसको कहते थे बेटा तुलाभरा। तुलाभरा या <coughs> मतलब जिसको हम बोलते हैं ना कि राजा अक्सर, अगर राजा क्या बोलते थे, जिसको हम लोग दूसरे अर्थ में जब अकबर पढ़ाए थे तो हम बोले थे तुलादान प्रथा। क्या पढ़े थे बेटा? तुलादान प्रथा, जिसमें राजा एक साथ बैठ जाता है एक तरफ तराजू के और दूसरी तरफ उसके वजन के बराबर वस्तुओं से भर दिया जाता था, सोने चांदी हीरा जवाहरात या जो भी वस्तु हो, और फिर उसको गरीबों में क्या कर दिया जाता है बेटा? बांट दिया जाता था। तो इसे हम कहते थे तुलादान प्रथा, तुलाभरा इसी को भी कहा गया। और ये क्वेश्चन आपके आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा गया है। अभी आरआरबी का फॉर्म कुछ दिनों में भराना शुरू हो जाएगा। आप मेरे साथ बने रहिए, आप मेरे साथ लगातार बने रहिए, आपका सारा रिवीजन हम यहाँ पे करा देंगे, आपके सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम सॉल्व आपके साथ कर देंगे आपके एग्जाम आने से पहले। What is meant by epigraphy? Epigraphy का मतलब क्या होता है? तो स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन, शिलालेखों का अध्ययन, स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन। चलिए, which of the following is the part of six school of Indian philosophy? अब यहाँ पे हमने six school of Indian philosophy आपको पहले बता दिया, तो आप जानते हैं कि योग इसका पार्ट है, पतंजलि इसके क्या है बेटा? संस्थापक है। योग फिलोसफी के संस्थापक कौन है? पतंजलि। ये बात आप जानते हैं, ये मैंने आपको बता दिया है और सिक्स आपके स्कूल भी बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि 326 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने के लिए सिकंदर ने, अब सिकंदर ने कौन सी नदी पार की? कितना आसान है, सिंधु नदी पार किया। सबसे पहले कौन सी नदी? सबसे पहले तो सबसे पहले सिंधु ही पार करेगा ना, क्योंकि अगर आप मेरे से ज्योग्राफी पढ़े हैं तो कुछ इस तरीके से सिंधु नदी है, फिर ये झेलम है, फिर ये क्या है बेटा? चेनाब है, फिर ये रावी है, फिर ये सतलज है, ध्यान रखिएगा, और यहाँ पे क्या है? ये ब्यास है। तो सबसे पहले कौन सा नदी पार करेगा? सिंधु, स्वाभाविक बात है, ये एकदम कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, इसमें पढ़ने की जरूरत नहीं कि आप पढ़ेंगे। अगर आप ज्योग्राफी जानते हैं और सबका लोकेशन पता है तो आपको पता है कि बिना सिंधु को पार किए हुए वो भारत में प्रवेश कर ही नहीं सकता है या झेलम नदी के किनारे आ ही नहीं सकता है, जहां पर उसकी पोरस के लड़ाई हुई थी, हाइबिटीज का युद्ध, जो कि हम बात आपसे कर लेंगे या किए भी है किसी न किसी क्लास में। Who won the battle of Hydaspes? अब हाइडेपीज की लड़ाई जिसे हम झेलम का युद्ध भी बोलते हैं, झेलम का युद्ध भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, झेलम का युद्ध ऐसे ऐसे होगा, झेलम का युद्ध, ठीक है। तो वो अलेक्जेंडर, और अलेक्जेंडर जीता है, हाँ अलेक्जेंडर जीता है, पोरस हारा है। लड़ाई हुआ है अलेक्जेंडर और पोरस में, जीता अलेक्जेंडर है, याद रखिएगा। और पोरस क्या है बेटा? हार गया है। अगला पॉइंट है, who compose the, the, दस कुमार चरित्र, टेल्स ऑफ टेन प्रिंसेस, यानी कि दस राजाओं का कहानी, दस राजकुमारों की कहानी किसने लिखा है? दस कुमार चरित्र। तो दंडिन का दस कुमार चरित्र है, दंडिन का दस कुमार चरित्र है, ये बहुत फेमस है, ध्यान रखिएगा किताब, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, आगे भी आएगा। और ये भी आप जानते हैं एनटीपीसी में पूछा हुआ आपका क्वेश्चन है। Who wrote the Brihat Samhita? अब बृहत संहिता किसने लिखा है? तो आप जानते हैं कि वराहमिहिर का बृहत संहिता। चरक डॉक्टर है, नागार्जुन का शून्यवाद का सिद्धांत है, कलहन की राजतरंगिनी है। यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है, राजतरंगिनी। राजतरंगिनी ध्यान से समझिएगा, कलहन के द्वारा लिखा गया राजतरंगिनी, जिसमें आ, जिसमें आठ तरंग है। आठ तरंग का मतलब आठ अध्याय है, और इसे कश्मीर के इतिहास पे है। कौन से इतिहास पे बेटा? कश्मीर के इतिहास पे ये पूरा का पूरा क्या बेटा आपका कलहन का राजतरंगिनी कश्मीर के इतिहास पे है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है। कलहन इसके राइटर है और राजतरंगिनी किताब का नाम है। बड़ा मीर के किताब का नाम आपको दिखाई दे रहा है बृहद संहिता, चरक का है चरक संहिता, नागार्जुन अर्जुन शून्यवाद का सिद्धांत, नागार्जुन शून्यवाद का सिद्धांत याद रखिएगा। नागार्जुन, नागार्जुन एक बहुत भिक्षु है, ये भी बात आप याद रखिएगा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है महान भारतीय साहित्यिक कृतियां मेघदूत और विज्ञान शाकुंतलम किसने लिखा? अभी मैंने आपको बता दिया था कि मेघदूत और विज्ञान शाकुंतलम किसने लिखा, तो कालिदास ने लिखा। मेघदूत और विज्ञान शाकुंतलम, ऋतु संहारम, विक्रम उर्वशीयम, मालविका अग्निमित्रम, कुमार संभवम, ऋतु संहारम, ठीक है ना। तो कितने सारे ना किताब इन्होंने लिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है किस मूल भारतीय राजवंश ने अपने शासकों के चित्रों के साथ अपने सिक्के जारी किए हैं? अब अपने सिक्के जारी किए किसने, तो वो सातवाहन है। कौन सा बेटा? सातवाहन। सातवाहन अपने आप को आंध्र सातवाहन भी कहते हैं या आंध्र वंश भी कहते हैं, आंध्र वंश भी कहते हैं। ये ब्राह्मण वंश भी कहते हैं, ब्राह्मण, ब्राह्मण वंश, ब्राह्मण वंश भी अपने आप को कहते हैं। इसके फाउंडर है सीमुक। फाउंडर कौन है बेटा? सीमुक है, अगर मैंने नहीं बताया तो। और इसकी राजधानी यानी कि इसका कैपिटल कहाँ है? प्रतिष्ठान। प्रतिष्ठान या पैठन इसका कैपिटल है। और यहाँ माता की प्रधानता है, माँ की प्रधान है, क्योंकि राजा अपने नाम के साथ माँ का नाम लगाता है। गौतमी पुत्र सातकर्णी, यज्ञश्री सातकर्णी, तो ये ऐसे ऐसे नाम है जो अपने माँ के नाम के साथ राजा अपने नाम का संबोधन करता है, तो वहाँ माता की प्रधानता दिखाई पड़ता है। सातवाहन के सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि पहली बार, पहली बार जमीन दान में दिया, जमीन दान में दिया, जमीन दान में देने की प्रथा शुरू की पहली बार। और इसका दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत क्या है कि शीशे का सिक्का चलाया है, शीशे का सिक्का, ये इसका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जितना सारा मैंने बात किया ये सब एग्जाम का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है नौवीं शताब्दी में प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय। अब विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया है?
धर्मपाल ने। ये धर्मपाल पाल वंश का था। कौन से वंश का था बेटा? पाल वंश का। ध्यान रखिएगा, जो पाल प्रतिहार, ध्यान रखिएगा, और राष्ट्रकूटों के बीच जो लड़ाई हुई थी ना कन्नौज को लेकर के, पाल प्रतिहार राष्ट्रकूट के बीच जो कन्नौज को लेकर के लड़ाई हुई थी, वही पाल वंश है। महान पाल वंश जो बंगाल और बिहार के क्षेत्रों में अपना राज करता था, याद रखिएगा, बहुत बढ़िया, बहुत इंपॉर्टेंट है। और धर्मपाल इसके सबसे इंपॉर्टेंट शासक है। इसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया और ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय वर्तमान में विक्रमशिला नाम से ट्रेन भी चलती है और भागलपुर का इलाका है, भागलपुर में हुआ था और ये बहुत बड़ा विश्वविद्यालय था उस समय का, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे नालंदा विश्वविद्यालय था और जैसे कभी तक्षशिला विश्वविद्यालय हुआ करता था। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला है रॉक शेल्टर, भीमबेटका के शैलाश्रय में से किस लिए प्रसिद्ध है? तो अर्लीस्ट ह्यूमन लाइफ यानी मानव जीवन के सबसे शुरुआती जीवन के बारे में इसमें आ, आ, क्या बोलते हैं मिला है। कहां से? भीमबेटका से। भीमबेटका से बहुत सारे ऐसे चित्र मिले हैं, शिकार करते हुए चित्र मिले हैं और बहुत सारे चित्र मिले हैं मानव जीवन से जुड़े हुए कि किस तरह खाना खा रहे हैं, किस तरह नाच रहे हैं, शिकार कर रहे हैं, या अलग अलग एक्टिविटी में ह्यूमन जो है ना इन्वॉल्व है। तो उस समय का चित्रकारी आज भी आपको दिख जाएगा, अगर आप देखेंगे इंटरनेट वगैरह पे तो आपको मिल जाएगा गूगल वगैरह पे भीमबेटका का चित्रकारी। तो भीमबेटका का चित्रकारी ना वो सबसे पहला, सबसे प्राचीनतम चित्रकारी है और सबसे प्राचीनतम साक्ष्य है कि मानव का जीवन कैसा था। ये चित्रकारी के द्वारा हमें पता चल जाता है। भीमबेटका बहुत फेमस है, बहुत याद रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है अल बरूनी। अल बरूनी की किताब का नाम है किताब उल हिंद, किस भाषा में है? बहुत सिंपल है, अरबी भाषा में है, क्योंकि वो जहां से आया था वही है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए अल बरूनी, आगे बात करते हैं। भारत आने वाला पहला व्यक्ति अल बरूनी और पहली बार भारत में भारतीय जो वैदिक टेक्स्ट वगैरह है उसकी अध्ययन किया था, वैदिक साहित्य का अध्ययन किया था। तो ये भी क्वेश्चन है कि पहला कौन ऐसा विदेशी है जो वैदिक साहित्यों की अध्ययन किया था, तो वो अलबरूनी था और भारतीय समाज और भारतीय व्यवस्था के बारे में अपनी किताब किताब उल हिंद में लिखा बताया है, ध्यान रखिएगा अरबी भाषा में। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन सिकंदर और पोरस। अब सिकंदर पोरस किस नदी के किनारे लड़ा था? बहुत सिंपल है, झेलम नदी के किनारे। और इस युद्ध का नाम क्या है? तो इस युद्ध का नाम है हाइडेपीज का युद्ध। कौन से युद्ध? हाइडेपीज, जिसको अभी आपने सॉल्व कर लिया है। अगला क्वेश्चन कहता है कि मोढेरा में सूर्य मंदिर किस राजवंश ने बनाया था? सूर्य मंदिर कोणार्क का मंदिर जिसे हम बोलते हैं, कोणार्क का, नहीं नहीं सॉरी सॉरी मोढेरा का है ना ये, ठीक है सॉरी, ठीक है। तो मोढेरा का सूर्य मंदिर किसने बनाया बेटा? चालुक्यों ने। किसने बनाया है? चालुक्य वंश ने मोढेरा का सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया है। चलिए ठीक है, आगे। किस प्राचीन भारतीय दार्शनिक ने पदार्थ के सबसे छोटे कण विचार परमाणु नाम दिया? बहुत सिंपल है, परमाणु नाम कनाद। आप नाम सुने हैं कनाद का, अभी हम तुरंत आपने बताया कि एक दर्शन का स्थापना कनाद ने भी किया था। आप कमेंट करेंगे वो दर्शन कौन था है जिसकी स्थापना कनाद ने किया है। कमेंट में हमको आंसर चाहिए कि उस दर्शन का नाम बताओ जिसकी स्थापना या जिसकी शुरुआत कनाद ने किया था।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्रारंभिक भारतीय दार्शनिकों ने पदार्थ को वर्गीकृत करने के लिए कितने मूल तत्वों का वर्णन किया है? तो फाइव मूल तत्वों की बात किया है, फाइव मूल तत्व, अग्नि, जल, वायु, अग्नि, जल, वायु, मिट्टी, और एक और है अग्नि, जल, वायु, मिट्टी, रुक जाओ, क्षिति, जल, पावक, गगन, समीरा। क्षिति, जल, जल, पावक, पावक मतलब होता है अग्नि, क्षिति, जल, पावक, गगन मतलब आकाश, समीरा मतलब वायु। तो ध्यान रखिएगा मिट्टी, मिट्टी, अग्नि, मिट्टी, जल, अग्नि, आकाश और वायु से मिलकर के हमारा शरीर बना है। क्षिति, जल, पावक, गगन, समीरा, पंच तत्व से बना शरीरा। ऐसा करके हम लोग बचपन में थोड़ा बहुत याद करते थे। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है विक्रम संवत कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर से कितना वर्ष आ गया है? बहुत सिंपल है, आप जानते हैं ग्रेगोरियन कैलेंडर क्या होता है, अब आज का वर्तमान का कैलेंडर। और विक्रम संवत कब शुरू हुआ था? तो विक्रम संवत कैलेंडर कब शुरू हुआ था बताओ? शक संवत कब शुरू हुआ था, विक्रम संवत कब? तो विक्रम संवत शुरू हुआ था 57 बीसी में। ये विक्रम संवत है, याद रखिएगा विक्रम संवत, ये मैंने आपको पढ़ाया है। और शक संवत कब शुरू हुआ? 78 एडी में। ये क्या है बेटा? शक संवत। अब पॉइंट ये है कि विक्रम संवत जो है ना वो कितने साल पहले, तो जितना बीसी है उतना पीछे लेके चले जाओ तो इतना साल पीछे हो गया, बात खत्म। चलो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कौन सा विकल्प भारत के सही क्रम, मतलब कि इसको क्रम से बैठाना है, तो सबसे पहला क्रम क्या होगा? एक, क्यू होगा पहला, ठीक है। दूसरा क्रम होगा गुप्ता, तो क्यू के बाद पी, पी ठीक है। तीसरा क्रम होगा क्या? दिल्ली सल्तनत, तो एस, और चौथा क्रम होगा आर, मुगल, तो ये आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसका भारत में बीजगणित के क्षेत्र में बहुत ही योगदान है। तो बीजगणित के क्षेत्र में आर्यभट्ट का भी बहुत योगदान है, ब्रह्मगुप्त का भी योगदान है, लेकिन आर्यभट्ट याद रखिएगा। चलो ठीक है, अगला question, which subject is dealt in the Sushruta Samhita. अब सुश्रुत संहिता क्या है, सुश्रुत कौन था? तो सुश्रुत पहले तो देख लीजिए कि ये डॉक्टर था, याद रखिएगा। और किसके समकालीन था? तो कनिष्क के समकालीन था, तो डॉक्टर था, तो इसका किताब भी किस पे होगा? चिकित्सा पे होगा, बस सिंपल है। और सुश्रुत शल्य चिकित्सक था, यानी ऑपरेशन करने वाले, जिसको बोलते हैं सर्जन था, सर्जन। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है शासक पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय किस राजवंश से है? तो चालुक्य राजवंश से, बड़ा सिंपल है, पुलकेशिन द्वितीय और पुलकेशिन प्रथम तो चालुक्य राजवंश से है। ये तो इतना आसान क्वेश्चन था। चलो राजा सिंह विष्णु किस राजवंश से संबंधित रखता है? तो पल्लव राजवंश से। कौन से? पल्लव। और जानते हैं पल्लव राजवंश किसके लिए जाना जाता है? तो अपने मंदिर के लिए जाना जाता है, मंदिर के लिए, जिसको महाबलीपुरम के लिए जाना जाता है, महाबली ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, पल्लव राजवंश का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो राजा हुए, ठीक है ना, सिंह विष्णु तो इसके संस्थापक थे, बाकी नरसिंह वर्मन, नरसिंह वर्मन द्वितीय और फिर आ, आ, क्या बोलते हैं तीन चार, इस सारे राजाओं ने अपने अपने शैली का यहाँ मंदिर बनाया है। कोई अपराजित मंदिर बनाया है, कोई मामल्य शैली बनाया है, कोई महाबलीपुरम। तो ये पूरा का पूरा जिसे शोर टेम्पल या रथ टेम्पल भी कहते हैं, तो ये सब पल्लवों का दिया हुआ है। हमने पल्लव आपको पढ़ाया है, रथ टेम्पल, शोर टेम्पल वगैरह जैसी चीजें। चलो आधुनिक आ, आ, क्या बोलते हैं आंध्र प्रदेश के एक हिस्से वारंगल की रानी रुद्रमा देव निम्नलिखित किस राजवंश, अब किस राजवंश से समझती थी? तो काकतीय राजवंश, काकतीय राजवंश से संबंधित थी। ये भी क्वेश्चन आपका। अब आरआरबी जेई में क्वेश्चन पूछा है, भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर किस युग पे आधारित है? तो आप जानते हैं कि भारत सरकार ने शक संवत को क्या किया है, एक्सेप्ट किया है, जो 78 एडी में कनिष्क ने शुरू किया था। किसने शुरू किया था बेटा? कनिष्क ने। याद रखिएगा, शक संवत की शुरुआत कनिष्क ने किया था, खूब अच्छे से याद रखिएगा। कौन सा दर्शन तार्किक सोच और तकनीक में विश्वास करता है? तो न्याय। कौन सा दर्शन है बेटा? न्याय। न्याय दर्शन। सांख्य के जो संस्थापक था वो मैंने आपको बता दिया था, सांख्य के संस्थापक कौन है बेटा? कपिल। न्याय के संस्थापक कौन है बेटा? गौतम। कौन है? गौतम। योग के संस्थापक कौन है? तो योग दर्शन के, तो पतंजलि। ये बात तो हमने आपको बता दिया, ध्यान में आप रखिएगा। हमने बहुत सारी बातें इसके ऊपर में बात कर लिया आपसे। Which of the following was the oldest coin in India? Bharat का सबसे पुराना सिक्का कौन है? तो पंच मार्क कॉइन्स है, पंच मार्क, आहत सिक्के, पंच मार्क, इसको हम आहत सिक्के भी बोलते हैं, आहत सिक्के, याद रखिएगा आहत सिक्के। और ये सबसे पहली बार कब दिखाई पड़ा? तो बुद्ध के, बुद्ध के समय दिखाई पड़ा। किसके समय दिखाई पड़ा? बुद्ध के समय, याद रखिएगा, या बुद्ध के काल में, बुद्ध काल में दिखाई पड़ा। ये ध्यान में आप खूब रखिएगा, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है, ध्यान रखिएगा। चलो आगे, अगला क्वेश्चन है कि आ, किसने दिल्ली के पहले शहर की स्थापना को इसका नाम इंद्रप्रस्थ रखा? तो पांडवों ने, पांडवों ने दिल्ली की स्थापना किया और इंद्रप्रस्थ इसका क्या रखा बेटा? शहर का नाम रखा। अब देखिए इस तरीके से 170 क्वेश्चन, ये भी आरआरबी एएलपी में पूछा गया, 170 क्वेश्चन जो सिर्फ प्राचीन भारत से जुड़ा हुआ था वो हमने आपको कर दिया। अब हम जो अगला सेगमेंट होगा वो होगा क्या? मध्यकालीन भारत, वहां से जितने क्वेश्चन होगा उसको हम कर लेंगे। उसके बाद अगला सेगमेंट होगा वो क्या? आधुनिक भारत, वहां से जितने क्वेश्चन हो गए हम उसको कर लेंगे। उसके बाद इतिहास खत्म हो जाएगा, फिर हम दूसरा सब्जेक्ट करेंगे, लेकिन हम सब करेंगे, टोटल करेंगे। आप मेरे साथ बने रहें और आपके जो जितने एग्जाम के आ, आ, क्या बोलते हैं रिवीजन है वो आप मेरे साथ कर लीजिए प्रीवियस ईयर। बाकी आप घर पे मैथ बनाइए, रीजनिंग बनाइए, जीएस बनाइए, पढ़िए, वो अलग बात है, लेकिन रिवीजन मेरे साथ कीजिए, आपका कल्याण हो जाएगा। धन्यवाद, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन कम्युनिटी के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।